तो यहाँ पर दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप वीवो के Y35 mobile में call recording setting को कर सकते हो। यहाँ पर दोस्तों call recording करने के लिए आपको क्या करना होगा, इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना होगा। तो यहाँ पर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सारा कुछ बताने वाला हूँ। तो सिंपली से दोस्तों बिना किसी देरी के हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ पर अपने जो गूगल का डायलर आता है उसको यहाँ पर ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है। Then यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे। तो यहाँ पर आपको setting में जाना है। setting में जाने के बाद आपको यहाँ पर ढेर सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। लेकिन दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर सबसे पहले call recording में जाना है, ठीक है। यहाँ पर जाने के बाद आपको कुछ सेटिंग्स करनी है, वो मैं भी आपको बता देता हूँ। यहाँ पर सबसे पहला जो setting आता है डिलीट रिकॉर्डिंग का, तो यहाँ पर इसको आपने नेवर पर सेलेक्ट करना है। अगर दोस्तों मान के चलिए आप रिकॉर्डिंग करते हो और ये जब आपने फ़ोन ली तो यहाँ पर सात दिन के बाद ऑटोमेटिकली ये डिलीट हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर आपको नेवर पर सेलेक्ट करके रखना है ताकि आपका जो call recording है वो डिलीट ना हो। ओके, तो अगला जो ऑप्शन आता है हमारे पास डिलीट ऑल now, ये वाला ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पर आपकी सभी की सभी call recording जितनी भी हुई पड़ी होती हैं वो यहाँ पर आपको शो करती हैं। यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अगर यहाँ पर आप डिलीट करते हो तो यहाँ पर जितनी भी call recording होगी सभी की सभी डिलीट हो जाएंगी। तो आपने इस ऑप्शन को भी नहीं छेड़ना है, ठीक है। उसके नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, इसके ज़रिए आपका जो call recording है वो होगा। यहाँ पर आपको number not in your contact, तो यहाँ पर ऑन कर देना है इसको, ऑलवेज रिकॉर्ड पर क्लिक करना है, इसको ऑन कर दिया। Then नीचे आपको सेलेक्ट नंबर पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर चॉइस एक कॉन्टैक्ट नंबर है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। अभी जिसका भी नंबर की आप call recording करना चाहते हो उसका नंबर आप सेव कर लीजिए अपने मोबाइल में और यहाँ पर उसका जो नंबर है सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं उसका नंबर सेलेक्ट कर रहा हूँ। अभी जो भी बंदा इनमें से मुझे कॉल करेगा, जब मैं इनको कॉल करूँगा तो उनकी call recording automatically start हो जाएगी। तो इस तरह से दोस्तों आप अपने वीवो के Y35 mobile में call recording कर सकते हो। तो thanks for watching this video guys.